वल्कम बैक टू श्री गीता का पासिया तेल नोखी अनोखी रसोई आपने शिख्या दाबिली पराठा तैनी रेसिपी लखवा तैयार थाई जाओ दाबिली पराठा बनावा मटे जोईश्य तेल 2 टेबल स्पून दाबिली मसालो 125 ग्राम बटागा 3-4 नंग मसाला शिंग 2-3 टेबल स्पून कोथमीर जरूर मुझब दाडमना दाना 2 टेबल स्पून तमेटो कैचप 1 टेबल स्पून अने घौनी तैयार करेली कणक गानी शिंग माटे जोईश्य तमेटो कैचप, मसाला शिंग, दाडमना दाना अनी कोथमीर दाबेली पराठा बनावा माटे तो ब्रतम एक पैन मा तेलली गरम थाय एटल तेमा दाबेली मसालो नाकी शेकीलो मसालो बरबर शेकरी जाय इटल सेमा बटे गाउ मेरी मैश करी प्रापर मिक्स करीलो हवे तमा मसाला शेंग, कोथमीर, दाडमना दाना अने टामेटो कैचप उमेरी स्टफिंग तयार करी एक दीश मा गाडी थन्डू थवादो तयार बाद तयार करेला घौनी गणक मादी बी रोटली वडी तनी वच्चे स्टफिंग भरी काटा थी जने प्रिक करीलो तयार बाद तभी पर थोड़ो तेल मुखी, परठाने शेकी लई, एक डीश मा लई, पीजा गटर थी गट करी, टमेटो कैचप, मसाला शेंग, दाडमना दाना अने कोथमीर ती गानिश करी सव करो तो तयार चे दाबिली पराठा नैना बें परणी रेसिपी तो खुब सारसा थी, अव आपने बीजी रेसिपी कही शीए? यहा जैनिस आपने बीजी रेसिपी बनाविस बड़कों प्रिये रेवी स्ट्रॉबेरी कुस्टर्ड अल्वो स्ट्रॉबरी नी सीजन पना पूर जोश मा अचे तो सोप्रुथम तेना इंग्रीडेंस चुए लाई है हाँ चुकस एना वाटे आपने जुए से गी कॉस्टर पावडर, स्ट्रॉबेरी क्रश, खान, फूद कॉलर, और स्ट्रॉबेरी एसेंस और पाणी तो आर रसीप बनता लगपक किलो समय जाशने लगपक 10 मिलिटर श्रॉबात करिया चुकस जिनिश आमा आपने परफेक्ट माप कोई छे ए माप फॉलो करिये तो आपने अलवो खुबत सारू बने छे एमा एक वाटकी कस्टर पावडर लाइसू कोई भी तम्हें वाटकी लो पने छे वाटकी लो एनने खान और अने कस्टर स्ट्रॉबेरी क्रश्ट और पाणी फॉलो करवानू तो तमारी रसीपी परफेक्ट बनसे एक वाटकी कस्टर पावडर लाईशु एक वाटकी स्ट्रोबेरी क्रश्ट नाखीशु तुर्णे डड़ वाटकी खांड लाईशु खाननों प्रमान आपड़े आमा थुड़ु बदारे ज्राएशु तुर्णे पावडर फूले पाणी थी एटले पछी मोलो टेश्टन आवेना माटे बेलेंस्ट गरामाटे खांड आपड़ लेवानी और जे वाटकी लोटली तो होई एज वाटकी बे वाटकी पाणी ले ल खांड और एक वाटकी स्ट्रोबेरी क्रस्ट जो स्ट्रोबेरी क्रस्ट उछो लेओ हो तो खांड नू प्रमान तमें वदारी शको ओके आप बद्धुज आपड़े नीचेज प्रोसेस करवानी छे एनने एक रसकरी इने मिक्स करी देवानू गांठान पड़े ए रिते आपड़े मिक्स करी शू ले आपड़े बीटरती हैने और लावीशू अ मिश्रन पानी दार वधारे थे हाँ पड़े आपने कूक करी शू त्यारे जड़ा के उने ही लागे क्या मिश्रन पानी वालू जे अने खुब जड़प्ती बनी जती या बालको ने प्रिये वे स्ट्रोबेरी क्रश अलो रेड़ी थाई जेसे इतलो खास दियान राखवा नुके खान पूरे पूरी मेल्ट थाई जोई है अपने हलाप नहीं है आप प्रोसेसमा खान मेल्ट थाई जोई है और लोटना गंठिया ना पड़वा जोई है ना पानी थंडूज लेवानुचे वाम वाटर नहीं जो खान पूरी अगड़ी आपने अलोगों नीचे बैसी जासे ओके इतला माटे आपने आपने मिक्सड़न ने अगाल बहु जरूरी ज़रूरी जे कंड मेल्ट थाई जोई है यह पछी ज आपने बीजी प्रोसेस आगड़ करवाने जिनीच आपने खांड मेल्ट थाई गई चे अवे आपने हमें बेड्रोप्स स्ट्रोबेरी एसेंस एड़ करीशू आपने पींच स्ट्रोबेरी फूड कलर लाई शू आपने फरीथी आपने मिक्स करी दाई शू कि अमाम आपने जे टाजी स्ट्रोबेरी जोगे अचे पनलाई शक्किए हाँ एपनलाई सक्किया तो क्ये श्क्रूबेरी एक्टास जैनी इट सेल्प नहीं चाटी वदार वज़े तो खांड नु प्रमान थोड़ूक वदारे राको पड़े एन आपने बेट्टा चेके प प्रश्ट लई ये तो सारू पड़े अपनु आ मिश्रन रेडी थाई गईू छे अवे एक पेन आप्षो पेन गरम थाये अपने एक टेबल स्पून जेटलू गी मुखी शू बाकी नुकी थोड़ू-थोड़ू करीने एड करता जवानू आने मिश्रन ने अलावता जवानू ओक्टे जेनिस अवे आपनु गी गरम थाई गईू छे अवे आपने मिश्रन पेन मा पोर करीशू अने सत्ता तेने वन साइड स्टर करीशू ओक्टे एककट साइड आपने हलावता जवानू आपने थीक थातू जशे अने आपनों हल्वोर एडी थाई जशेू बहुत जडबती बनती बालकोने प्रिये एवी रेसीपी खुबत सारी लागे चे अनने देखवा माज इतली यमी चे के छोक्रावतो मागनी करवा ना डिमांड करवा ना चे दरेक ना खरे एक वार्तो रेसीपी बनसे ज़ अट्रेक्टिव चे के आपन पान पेंक कलर खु बचसारी चे हेल्पफुल चे एटले एतो लेविच जो यह जो तमे फ्रूट तरीके ना खाओ तो आवी रिते पन यूसकारी ने तमें बालकोने खवडावी शको आवे अमा धीरे तीरे अंदर घी एड करता जाईशू त्यारे नहीं थोडुक थीक थत्तु जाए मिश्रण पछी आपने घी एड करता जावानू जिनिस जो अवे आपने या मिश्रण गट थवा लाग्यू छे अवे थोड़िक के जवार मा आपने अलो रेडी थाई एक टेबल स्पून जेटलू जेना थी अलवो स्वाप्ट थासे अने खावा मा यम्मी लाग से आम जैली जो फाउम थाईगा थाईगा है बिल्कुल आमा पाणी नो भाग रहो ना जो ये ए मेहन जे पाणी नो भाग अशे तो जल्दी ठरसे नहीं और खासो तो तमने जो तुझो ही सक्के चे आपड़ू घी पन छुटू पड़ी गयुचे जो आवी रिते प्रेस करी करी ने पाणी नो भाग मोईस्चर बद्धू बाड़ी देवानू मोईस्चर एक तम उड़ी जाए पच्छी आपड़ अलवो रेडी थाई जासे आमा ड्राइफूट ना जो अल्मोस्ट आपड़ू मोईस्चर बड़ी गयुचे जो पेन मा अलवो आवी रिते फरे तो सब अने घी चुटे तो समझ भू के तमारू आ मिक्स्जर एक दम परफेक्ट छे आनने तमारू अलवो परफेक्ट रिजल्ट मलुचे तमने तर एक बाड़को आ जेली लागती माटे दरेक मम्मी यो एक वार्तो ट्राइ करवा नाज जो आपने अलवो रेडी थाई गयुचे आपने गेस बन करीशू अने एक थाड़ी मायने थाड़ी ने गीथी ग्रीस करी अने या ठंडू करवा मुख्यी शू जो इजीली स्प्रेट थाई जसे अलवा ने आपने थंडो धवा देए शू पच्छी चांदीना वरकती गानिश करीशू ओके बराबै जिने शवर आपनेसे अलवो थंडो धई गयो छे एनआ उपर आपने सिल्वार पेपर लगावी शू अन्ने पच्छी कट करीने शू करीशू ओके तो आपनेसे पेपर लगावी शुट यूजुली जे बॉंबे नो फेमस हल्वों होई थे हाहाँ एज इफेक्ट आउसे जो आर इत्रे आपने चांदी नो वरख लगावी देशु अवे आपने कट करीशु था लगबग 20-25 मिनिट जेटलों थंडों थासे एटला पीस सारा थासे हां माटे थंडों करों फुबद ज़रूरी जे आपने अपने पेटल सेप मां कट करीशु प्लेट आप सो कर दो चुछ पटाने पाद। पर दुछ पर पकाता है यह उन्हों कलर कुछ थाता है। उपकें तर्पराइब लागेचे बाड़कों और मोट्पाओं ने भी कि अच्छाने अच्छान पावा कि अच्छान उबन्हों थे जाए यह उपनो अलोड है रेडी चे तो जीनेश अपनो strawberry custard हलवो रेडी छे, जीए, टेस्ट करीने मनेक है क्यो बने छे तो strawberry custard हल्वो रेडी छे, खावा माटे, तेनी रेडी र्सीपी लागाविष पंटे पहला, श्रीगीता का पास याते लोख्यानुखी रुसोई मालाईशु एक शौट ब्रेक